आज हम बनाने वाले हैं सभी की फेवरेट मटर पनीर की रेसिपी। और इस मटर पनीर की सबसे ख़ास बात यह है कि हम इसे बिना प्याज और लहसुन के बनाएँगे, लेकिन फिर भी इस सब्ज़ी का जो टेस्ट है बहुत ही लाजवाब आएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं टेस्टी मटर पनीर। सबसे पहले मैंने गैस पर एक पैन रखा है और इसमें एक चम्मच ऑयल डाल दिया है। ऑयल को गर्म होने दें और अब आप इसमें टमाटर डालें। तो मैंने तीन टमाटर को इस तरह रफली कट करके इसमें डाल दिया है। साथ ही एक हरी मिर्च डाल दी है कट करके। अब मैं इसमें डाल रही हूँ नमक। तो आधा चम्मच से थोड़ा कम नमक डाल दिया है। अच्छी तरीके से इसे मिक्स कर लेते हैं। नमक डालने से ये जो टमाटर हैं जल्दी सॉफ्ट हो जाएँगे। गैस का फ्लेम मैंने यहाँ मीडियम रखा है। सब्ज़ी को एकदम क्रीमी और बहुत ही स्मूथ और बहुत ही टेस्टी बनाने के लिए मैंने इसमें आठ दस बादाम और आठ दस काजू डाल दिए हैं। अच्छे तरीके से इन्हें मिक्स कर देंगे। बिना प्याज लहसुन के इस तरह आप काजू बादाम डालकर बहुत ही क्रीमी ग्रेवी वाली ये सब्ज़ी तैयार कर सकते हैं। दो तीन मिनट के लिए इसे कवर कर दें। और दो तीन मिनट बाद ये देखिए, जो ये हमारे टमाटर है ना, वो अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो चुके हैं। ये देखिए, बहुत ही बढ़िया। काजू बादाम भी हल्के से कुक हो चुके हैं। टमाटर को ऐसे मैश कर रही हूँ तो ये मैश हो रहे हैं। तो अब इस स्टेज पर आपको क्या करना है, गैस का फ्लेम ऑफ कर देना है और इन्हें पूरी तरीके से ठंडा कर लेना है। और जब ये टमाटर ठंडे हो जाएँगे तो आप इन्हें डाल दें मिक्सी के जार के अंदर। तो ये टमाटर, काजू बादाम ये हमने मिक्सी के जार के अंदर डाल दिए हैं। और अब जार का ढक्कन बंद करें और इसे आप ग्राइंड कर लें। तो यहाँ पर हमने ये देखिए इन सब चीज़ों को पीस कर तैयार कर लिया है। कलर देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया आया है और इससे जो ग्रेवी बनेगी बहुत ही बढ़िया बनेगी। अब गैस पर मैंने एक पैन रखा है और इसमें मैंने तीन चम्मच ऑयल डाल दिया है। कोई सा भी ऑयल जो आप खाना पसंद करते हैं वो डाल दें। जब ऑयल गर्म हो जाए तो इसमें आधा चम्मच जीरा डाल दें। गैस का फ्लेम मैंने मीडियम रखा है और इसमें जा रही है एक काली बड़ी इलायची, एक जा रही है हरी इलायची, साथ ही इसमें डाल देंगे चार लौंग, ये इसमें जा रहा है एक तेज पत्ता और इसमें जा रही है एक चौथाई चम्मच हींग। सारी चीज़ों को मीडियम फ्लेम पर हम भून लेते हैं।
अगर आप मेरे बताए अनुसार ये मटर पनीर बनाएँगे तो सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। तो यहाँ पर लगातार चलाते हुए मीडियम फ्लेम पर हमने ये खड़े मसाले भून लिए हैं। जीरा अच्छे से तड़क चुका है। तो अब जो हमने प्यूरे तैयार की है वो हम इसमें डाल देते हैं। तो ये हमने डाल दी।
और अब हम इसे बहुत ही अच्छे तरीके से मिक्स कर लेते हैं।
तो लगातार चलाते हुए इसे अच्छे से मिक्स करें ताकि इसे ये जले नहीं। तो ये देखिए हमने इसे बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लिया है। और अब जो हमारे मिक्सी के जार में ये प्यूरे लगी रह गई है ना, उसे भी हम फेंकेंगे नहीं, उसमें थोड़ा सा पानी डालकर और फिर उसे हम इसी में मिक्स कर देंगे। तो यहाँ पर इसमें थोड़ा पानी डाल लिया है और अब मैं इसे इसी में डाल देती हूँ। बस इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है आपको। और अब हम इसे थोड़ी देर के लिए ऐसे ही कुक करेंगे। लगातार चलाते हुए थोड़ी देर इसे आपको कुक कर लेना है। तो यहाँ पर मैंने इसे लगातार चलाते हुए लगभग दो ढाई मिनट तक ऐसे कुक कर लिया है और अब इसमें अच्छा सा उबाल आ रहा है तो मैं डाल रही हूँ मसाले। एक चम्मच जा रहा है कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, ये तीखा कम होता है और इससे कलर अच्छा आता है। आधा चम्मच डाला है हल्दी पाउडर और अब इसमें जा रहा है एक चम्मच धनिया पाउडर। साथ ही हम डाल रहे हैं एक चौथाई चम्मच काली मिर्च का पाउडर और ये जा रहा है आधा चम्मच नमक। नमक ध्यान से डालना क्योंकि हम टमाटर पकाते समय भी नमक डाल चुके हैं। अगर आप नॉर्मल लाल मिर्च पाउडर डाल रहे हैं तो वो आपको थोड़ा कम डालना है। सारे मसालों को इसमें बहुत ही अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। अब हम इसे थोड़ी देर के लिए कुक करेंगे ताकि इसे हमारे मसाले वगैरह अच्छे से पक जाएँ। तो लगातार चलाते हुए इसे ऐसे ही पकाना है। इसे आपको छोड़ना नहीं है, वरना ये जो मसाला है जलने लगेगा। तो अब ये देखिए, मैंने इसे बहुत अच्छे से पका लिया है, पहले से इसकी क्वांटिटी भी कम हो गई है और अब यहाँ इससे ऑयल सेपरेट होने लगा है। तो जब इससे इस तरह ऑयल सेपरेट होने लग जाए तब आप समझ जाइए कि ये अच्छी तरीके से भुनकर तैयार हो चुका है, मसाला अच्छे से कुक हो चुका है। तो इस स्टेज पर मैं इसमें डालूँगी मटर, क्योंकि ऑयल सेपरेट हो रहा है तो इस स्टेज पर ही मटर डालनी है। तो ये मैंने लिए हैं एक कप मटर। ये मैंने जो हरे मटर होते हैं ना, उन्हें पहले अलग से थोड़ा सा उबाल लिया था, ये हल्के से सॉफ्ट हो गए हैं तो मैं इसमें ये डाल रही हूँ। मैंने इन्हें उबाल कर डाला है। आप चाहें तो कच्चे मटर डाल देना, लेकिन उन्हें फिर आप थोड़ी देर के लिए कुक कर लेना, या फिर आप इसमें फ्रोज़न मटर भी डाल सकते हैं। मटर के साथ ही मैंने इसमें 200 ग्राम पनीर डाल दिया है। पनीर को मैंने इस तरीके से पीसेस में कट करके डाला है। अच्छे तरीके से इसे मिक्स करेंगे। अगर आप फ्रेश हरे मटर इस्तेमाल कर रहे हैं तो पहले उन्हें आप पका लेना, बाद में पनीर डालना। लेकिन ये मटर मैंने उबाल कर लिए हैं तो साथ ही मैंने पनीर डाल दिया है। अच्छे तरीके से सारी चीज़ों को मिक्स करने के बाद अब मैं इसमें डाल रही हूँ पानी। तो आप कोशिश करना कि इसमें आप गर्म पानी ही डालें। तो मैंने इसमें गर्म पानी डाला है। अच्छे तरीके से मिक्स कर लेते हैं। पानी आप अपने अनुसार थोड़ा कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर इसमें थ्री फोर्थ ग्लास पानी डाला है, एक ग्लास से थोड़ा कम। अच्छे से इसे मिक्स कर दिया है और अब मैं इसे कवर कर देती हूँ और मीडियम फ्लेम पर चार पाँच मिनट के लिए इसे कुक होने देती हूँ।
और चार पाँच मिनट बाद ये देखिए, जो हमारी सब्ज़ी है बहुत ही बढ़िया तरीके से कुक हो चुकी है। अगर आपको थोड़ी पतली या गाढ़ी सब्ज़ी पसंद है तो उस हिसाब से आप पानी को एडजस्ट कर सकते हैं। तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ लास्ट में ये दूध की मलाई। तो मैंने यहाँ पर टू टेबल स्पून दूध की मलाई डाल दी है। गैस का फ्लेम एकदम लो है इस स्टेज पर। अच्छे तरीके से इसे मिक्स करेंगे। ये मलाई डालने से सब्ज़ी और भी टेस्टी और क्रीमी हो जाएगी। मलाई को बहुत अच्छे से आपको मिक्स कर लेना है। आप चाहें तो मलाई की जगह फ्रेश क्रीम का इस्तेमाल कर सकते हैं। दो मिनट के लिए इसे ऐसे ही कुक होने दें। और दो मिनट बाद मैं इसमें डाल रही हूँ एक चौथाई चम्मच गरम मसाला, एक चम्मच मैं इसमें चीनी डाल रही हूँ। आप चीनी या शहद दोनों में से कोई एक चीज़ इसमें डाल सकते हैं, इससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। अब ये मैंने ली है एक चम्मच कसूरी मेथी, इसे भून के लिया है, इसे ऐसे हाथों से क्रश करके डाल दें। साथ ही इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। सारी चीज़ों को बहुत ही अच्छे से आपको मिक्स कर लेना है। देखिए, चीनी डालने से होता क्या है, जो हमारी सब्ज़ी है ना उसका टेस्ट इन्हेंस हो जाता है, सब्ज़ी का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। तो आप ये चीनी डालना इसमें बिल्कुल ना भूलें। अच्छी तरीके से सारी चीज़ें मिक्स कर ली हैं और लगभग एक मिनट के लिए इसे और कुक कर लिया है। अब बस गैस का फ्लेम ऑफ करें और इस टेस्टी क्रीमी मटर पनीर को आप सर्व करें। तो इस मटर पनीर को आप पूरी, पराठे, चपाती, राइस, नान जिसके साथ खाना चाहें उसके साथ खा सकते हैं। सुपर टेस्टी डिलीशियस मटर पनीर हो चुकी है बनकर तैयार। तो आप भी अपने घर पर बिना प्याज लहसुन का इस्तेमाल करते हुए इसी तरह ये टेस्टी रेसिपी ज़रूर बनाएं। रेसिपी पसंद आई तो लाइक, कमेंट, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस और ऑल पर क्लिक करना ना भूलें। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में।